परिचय। मुझे हमारा परिवार पर एक प्रोजेक्ट बनाना है, लेकिन मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं शुरू कहाँ से करूँ।
परेशान ना हो, मैं इस प्रोजेक्ट को पूरा करने में तुम्हारी मदद करूँगी।
धन्यवाद। प्यारे दोस्तों, क्या आप इस प्रोजेक्ट को तैयार करने में मेरी मदद करेंगे? आओ सीखें। एक परिवार का वर्णन करना, परिवार का महत्व समझना, एकल, बड़े और संयुक्त परिवार के बारे में जानना और अंतर करना। परिवार तालिका। चलो सैम के घर चलते हैं। वह सैम की माता है और वह सैम के पिता हैं। देखो, वह सैम का बड़ा भाई है। और यहाँ देखो, सैम के दादा दादी। अब सैम के चाचा बुआ को देखो। और यहाँ हैं सैम के नाना नानी। एकल परिवार। सैम अपने माता पिता और बड़े भाई के साथ रहता है। आप जानते हैं कि यह एक एकल परिवार का उदाहरण है। बड़ा परिवार। अब इस परिवार तालिका को देखो। तुमने क्या नोटिस किया? हमने नोटिस किया कि दो से ज़्यादा बच्चों वाले अभिभावक बड़ा परिवार बनाते हैं। संयुक्त परिवार। क्या आप जानते हैं कि संयुक्त परिवार क्या होता है? एक संयुक्त परिवार में एकल परिवार के माता-पिता और बच्चों के ही साथ उनके दादा-दादी, चाचा-चाची और सभी चचेरे भाई-बहन एक साथ रहते हैं। परिवार के प्रकार। अब आप यह पहचानने में सक्षम हो गए हैं कि कोई परिवार एकल, बड़ा या संयुक्त में से किस प्रकार का परिवार है। घर। परिवार के सभी सदस्य एक साथ रहते हैं और वो जिस जगह रहते हैं उसे घर कहते हैं। परिवार के साथ। परिवार के सदस्य एक दूसरे की मदद करते हैं। आप जानते हैं कि वो साथ काम करते हैं, रहते हैं और साथ ही मौज मस्ती भी करते हैं।
हमने क्या चर्चा की? एक साथ रहने वाले व्यक्तियों के समूह को परिवार कहते हैं। एकल, बड़ा और संयुक्त परिवार के भिन्न प्रकार हैं। एकल परिवार में माता-पिता और एक या दो बच्चे होते हैं। बड़े परिवार में माता-पिता और दो से ज़्यादा बच्चे होते हैं। संयुक्त परिवार में एकल परिवार के माता-पिता और बच्चों के ही साथ उनके दादा-दादी, चाचा-चाची और सभी चचेरे भाई-बहन एक साथ रहते हैं।